अंसलों और फोने के समय चैनल सबसे पहले तो मेरे तमाम हिंदू भाईयों को हैपी होलिटो यू और पिश्वस्वाब करते हैं मेरे लिए वाइसे बहुत सारी आपके हिंदी में कहते हैं शुब काम ना हैं बहुत खुश रहें आप लोग अपनी families के साथ खुश रही है तहवार चाहे वो एद हो चाहे वो holy हो चाहे वो Christmas हो कुछ भी हो तहवार तहवार खुश्य को जो तहवार होता है वो obviously सब के लिए बहुत ही माईने रखता है आज की मैं कोई आप का review नहीं कर रहा कुछ भी review नहीं कर आज मैं अपनी 2-3 दिल की बातें कहना चाहूंगा नबर वन के religion यार दिखो मैं एक बात हूँ ये मेरा मानना है राइट चाहे कोई भी religion हो चाहे वो Muslim हो चाहे वो Hindu हो चाहे वो Esai हो चाहे वो Sikh हो चाहे वो कुछ भी हो राइट सबकी नजर में उसका जो religion है वो बहुत माहिने रखता है नमबर वन नमबर टू के उससे में बढ़कर एक चीज पता है क्या है वो है इंसानियत क्यों क्योंके देखो अगर आप गिरते हो या आपको कोई चोट लगती है तकलीफ किसको होती है या नि एक इंसान को तकलीफ होती है तो चाहे वो Hindu हो चाहे वो Muslimान हो कुछ भी हो I'm sorry मैं फोड़ा सो topic different कर दिया मैंने लेकिन जो बात जो reality है जिसे हमें समझना चाहिए वो तो समझना चाहिए तो सबसे पहले है इंसान किसी का भी दिल न दुखे हर इंसान को कोशिश ये करने चाहिए आपको बता है मेरे बहुत सारे मतलब मेरी जो following में है जो मुझे follow करते हैं वो बहुत सारे मेरे Indian दोस्त हैं मेरे Indians भाई हैं और आपको ये एक बात बताने में मुझे पढ़ा एक अच्छा लगेगा कि आपका India का जो National Anthem है वो भी मैं गा चुका हूँ बताना मेरी बात वो बता हूँ कैसे मैंने एक कॉलाइब किया था मेरे दो Indian भाई हैं उनके साथ एक application है वहाँ पर मैं सिंगिंग से रिलेटेड भी हूँ काफी दोस्त जानते भी है ये बात राइट मेरा Instagram मैं Instagram यूज नहीं करता हूँ बहुत ही काम यूज करता हूँ और बत मेरा अभी Season 13 Kokir Studio Season 13 के अंदर मेरा एक गाना आने वाला है राइट सो जब वो आ जाएगा तो मैं अपने Instagram पर एक्टिव आपको नजर आऊँगा बट मैं फिर भी आपको आज पहली मरतब आपको अपने Instagram का ID दे रहा हूँ चाहें तो follow कर लिजेगा नहीं तो कोई बात नहीं है आप जाएगा ज़रूर और मेरी वो आली वीडियो को जूर देखिएगा महाँ पर सारी सिंगिंग से रिलेटेट ही हैं भाई सही है तो जिस भाई को जो वीडियो ची लगे सिंगिंग से रिलेटेट लाइक कर देना वरना मैं आपसे लाइक मांग नहीं रहा सिर्फ जाके वो सुनियेगा आपके इंडिया के जूल नेशनल आप मैंने परफॉर्म किया था और उसमें मेरे जू स्टार्टिंग के जुम्ले थे मैंने क्या बोला था वो भी सुनियेगा और इसका कम्प्लीट एक लिंक फेस्बुक का जो आपके इंडिया के एक बहुत बड़े मुझे तो यही मालूमात थी कि इंडिया के बहुत बड़े कोई शक्सियत हैं जो आपके हम लोग तो यहाँ पर मिनिस्टर्स बोलते हैं आपके पता नहीं यहाँ पर कौन से मंतरी बोलते हैं मुझे नहीं पता लेकर बहराल और उन्हें अपनी Facebook की ID के उपर उसको बड़ा मतलब वो किया था मुझे भी बाद में वालूम चला था यह कि ऐसा कुछ सीन हुआ है Anyways तो वो पाकिसान और इंडिया के किरिके उपर उन्हें अचानक से वाइरल किया था वो बड़ा अजीब सा सीन हो गया था उसका देश उसके लिए बहुत important बहुत माइने रखता है और हर किसी के दिल में उसके मुल्क के लिए उसके देश के लिए एक जज़बा होना चाहिए और जो कि बहुत अच्छी बात है Right So मैं हम किसी को बुरा नहीं बोलते Right और जो भी कुछ है भाई हमारी जितनी भी नफरते पैदा करने वाली बात है यह I'm sorry यह मीडिया सबसे वड़ा काम मीडिया का है जो दिलों में नफरते डालता है मैं खेर कोई सियासत से कोई बात नहीं करने आया आप लोग को विश करने के लिए आया था एक दफ़ा दोबार अपने भाईयों को हैपी होली आप लोग खुश रहिए मुस्कुर आते रहिए अपनी फैमिली के साथ हमेशा खुश रहिए और मेरी बात से अगर जी को तकलिफ पहुची हो तो प्लीज मैं बहुत दिल से इसके लिए sorry चाहता हूँ अपना बहुत सारा ख्याल रखियेगा में तो अब से लव यू आल बाई